हेलो फ्रेंड्स, आज हम mug cake बनाने जा रहे हैं दो ही मिनट में और एकदम हेल्दी तरीके से और घर की ही सामग्री से बनाएंगे। इसमें कोई भी मैदा का यूज़ नहीं है, कंडेंस मिल्क का यूज़ नहीं है, बटर का भी यूज़ नहीं किया हुआ है। तो एकदम हेल्दी तरीके से बनाएंगे। मेरे बच्चों को फ्रेंड्स Cake बहुत ही पसंद है, तो हफ्ते में मुझे एक बार तो इसको बनाना ही पड़ता है, तो मैं ये हेल्दी वर्जन से ही बनाती हूँ। इसके लिए हमें माइक्रोवेव सेफ एक मग ले लेना है। उसके अंदर हम पाँच टेबलस्पून गेहूं का आटा डालेंगे। जो रोटी बनाते हैं वही आटा मैंने लिया है, तो वो पाँच टेबलस्पून डालेंगे। कोई भी टेबलस्पून अगर मेजरमेंट का स्पून नहीं है तो कोई भी स्पून का आप माप सेट कर लीजिए और वही सेट वही स्पून से आप सारी सामग्री डालें। और थ्री एंड हाफ टेबलस्पून में पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। एंड वन टेबलस्पून में कोको पाउडर डाल रही हूँ। ये डच का कोको पाउडर है। टू वन फोर टीस्पून मतलब टू पिंच मैंने बेकिंग पाउडर डाला है और वन पिंच मैंने खाने का सोडा डाला है। और इसको फोक की मदद से सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला देंगे। ये एक पिंच से भी कम मैंने सॉल्ट डाला है क्योंकि यहाँ पे हम बटर का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो थोड़ा सा मैंने सॉल्ट डाला है। आप अगर बटर यूज़ करें बाहर का सॉल्टी तो सॉल्ट नहीं डालें। एक टेबलस्पून मैंने घर की मलाई डाली है, ये कंडेंस मिल्क का ही काम करेगी। और ये मैंने छः टेबलस्पून दूध डाला है जो एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे है। और इसके बाद मैं एक टेबलस्पून दूध पीछे से और डालने वाली हूँ। तो कुल मिला के मेरे सात टेबलस्पून इसमें दूध गया है। और दो टेबलस्पून खाने का ऑयल डाल रही हूँ। मैं यहाँ पे डबल फिल्टर शिंग तेल डाल रही हूँ। आप कोई भी फ्लेवरलेस ऑयल डालिए तो अच्छा रहेगा। ये मैंने one four teaspoon vanilla essence डाला है। वेनिला एसेंस ऑप्शनल है एकदम, आपके पास हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं डाले तो भी चलेगा। इसको फोक से फोक की मदद से इसको अच्छी तरह से हिला लीजिए। एकदम थ्री तीन से चार मिनट तक आप अच्छी तरह से मिला लीजिए, सारे लम्स निकल जाए ऐसे, और एकदम हल्के से मिलाना है इसको।
फिर इसके अंदर हम वन फोर टीस्पून when vinegar डालेंगे। विनेगर नहीं है तो आप वन फोर टीस्पून नींबू का रस भी डाल सकते हैं। थोड़े से चॉकलेट के पीसेस डाल दीजिए। मैंने कंपाउंड से चॉकलेट कंपाउंड के पीसेस लिए हैं। आप कोई भी चॉकलेट के पीस लेके डाल सकते हो और नहीं है तो वैसे भी बना सकते हो। इसके बाद आप हल्का सा इसे मिक्स कर लीजिए। फिर ऊपर से भी चॉकलेट लगा स्प्रेड कर दीजिए और इसको माइक्रोवेव में हाई पावर पे टू मिनट के लिए सेट कर दीजिए। तो ये आपकी mug cake बन के रेडी हो गई है। एकदम डिलीशियस डिलीशियस लग रही है ना। तो ऊपर से भी आप मेरे पास ये स्प्रिंकल्स था सिल्वर बॉल्स का तो मैंने डाला है। आपकी मर्ज़ी है, आप कैसे भी डेकोरेट कर सकते हैं इसको। चॉकलेट गनाश से भी डेकोरेट कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया बना है केक, आप भी ज़रूर बनाइए। और रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दो।